हलो एवरीवन विल्कम बेक टू मैं चैनल और आप सब कैसे हैं यो वेरी वेल डन और आप देख रहे हैं मेरी लाइफ बेट को क्लीन कर दिया है और सारी चीज़ें अपने जगह पे प्रॉपर मैंने रख दिया है और यह जो मनी प्लांट मैंने लगाया था तो इसमें नई ग्रोथ आ गई है आप देख सकते हैं उपर कर जो है नई ब्रांग चाई है इसमें और मुझे लगाया भी पंद्रा दिन हुए है उसके हिसाब से अच्छी ग्रोथ हुई है चार-पास पतियां इसमें निकली है और रूम औगेरा में इसको रखने से थोड़ा सा ऑक्सिजन होता है तो अच्छा होता है बेट रूम औगेरा के लिए अधरवाज आप कहीं भी इसको रख सकते हैं अपने हाउसोल्ड में कहीं भी रख सकते हैं उसके बाद जैसे आपको पता होगा कि ये मेरे घर के सामने पानी लगा था तो पानी अब निकल गया है और उसके बाद ये मैं धुलाई कर रही हूँ सोची कि अच्छे से क्लीन हो जाए क्योंकि पानी वग में पोचा तो लगाती है बट उनको अच्छी तरह से सब चीजें नहीं कर पाती हैं और ये साइड में गंदगी हो गए थी तो हल्का सा हार्पिक डाल के मैं इसको सफाई कर रही हूँ क्योंकि हल्का सा हार्पिक डाल देने से जो है गंदगी वगारा जो है निकल जाता है इस पेसली मार्बल जो है क्लीनर आता है बट मैंने भी लिया नहीं है और देखती हूँ तो मैं इसी से जो है ये हार्पिक से ही डाल के और कर देती हूँ क्लीन और हाथ में गलब्स भी म तो इसलिए आप जब भी करिए तो इसको आप अपने हाथ में गलब्स वगारा जरूर पहन लीजिए ताकि आपके हाथों की सुरच्छा हो पाए अब जब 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 दो ब कर दो और कमातिए ताकि आपके हाथ मेर जब जब ऑपके हाथों की सुरच्छा हो आपके आपके हाथ इस वाद यह जो मेरा इनवाटर है तो जो हम लोग इसमें वागएर में जो पानी वगारा डालते हैं तो कभी-कभी ओवरफ्लो हो जाता है तो इस रास्ते जो है निकल जाता है और उसका जो तेजाब है और उसके वज़़े से यहां पर पीलापन काफी हो गया था यह काफी तो अगर इस तरह से अगर आपके घर में भी अगर कुछ है तो हल्का सा हर्पिक डाल के और फिर इसको भी आप इसक्रब और से थोड़ा सा रगड देंगे तो जो पीला पन है वो अच्छी तरह से निकल जाएगा और तो यह ध्यान रखना चाहिए क्योंकि यह जो भी हम इसमें पानी डालने बैटरी में तो थोड़ा सा कम ही डालने ताकि उबर्फ्लो ना हो पाए तो यह मुसे पहली बार इस तरह से हुआ और तो कम ही पानी डालना चाहिए उसमें ताकि उबर्फ्लो ना हो पाए तो देखिए अच्छी तरह से सब सफाई हो गया है पीला पन जो भी था वो अल्ड़ेडी निकल गया है और बैटरी की भी हमेसा थोड़ा सा इसको क्लीन करते रहना चाहिए क्योंकि इस पर हमेसा जो ड जालते हैं और हमेसा चिक करते रहना चाहिए क्योंकि रड निशान के नीचे नहीं आना चाहिए नहीं तो थोड़ा सा खत्रा होने का डर है रहता है तो देखिए कितने अच्छी तरह से यहां पर मैंने क्लीन कर दिया इसको और लगभग जो है यह धुला गया है अब फिर सब्सक्राइब जो है उसको धुलाई करनी है और दुलाई वगयरा से होता है कि कोने का जो भी डेस्ट वगयरा है वो सारी निकल जाते है पोचाे वगयरा से जो है कि पानी हात वहां तक नहीं पहुच esperando पाते है और पानी यह है वहां तक चलेदे जाते हैं तो जो धूल गंदगी इक रहती है रहती है उसको अच्छी तरह से निकल जाती है तो तो बेटर ऑप्सनर रहता है कि उसको अच्छी услов Сब्स чис करना चाहिए कि महीने में एक आध बार तो धुलाई करी देना चाहिए और उसके बाद ये बाहर का जो मेरा गार्डन वगारा है अब धुल रही हूँ और ये डश्ट बीन वगारा भी क्लीन किया मैंने और क्योंकि पानी लगने की वज़ा से इतनी मस्तुराइजर हो गया था चारो तरफ अंदर बाहर की कुछ कहा नहीं जा सकता और काफी अनकमफरटेवल भी लग रहा था कि कैसे चिप-चिप-चिप-चिप हुआ है तो सड़ली जब ये पानी निकल गया तो धूप भी हो गए जिस दिने धुलाई में कर रही हूं धूप भी है और अच्छी तरह से धुलाई क हुआ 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 है हुआ है और फिर लगवक सारे धुलाई हो गई है बाहर का ये है तो बस जो सीड़ी आपको इस्टेप दिख रही है बस उपर की जो बस से एक सीड़ी बस बची थी इतना पानी लगा था और उसके वज़े से काफी दिक्कत हुई हम लोगों को और बटर जो चीज आती है फिर उसको खतम होना ही होता है और लगबग यहां पर सारी क्लीनिंग वगएरा मेरी हो गई है और मैं फिर थोड़े दिर बस सावद लेने जाओंगे और क्योंकि इतना पानी मेरे हिसाब से जब से हम लोग यहां रहे हैं वो फर्स टाइम इतना पानी लगा है और इतना पानी कभी नहीं लगा पानी लगता था थोड़ा सा पानी लगता था लेकिन इसकुटी वगएरा जो है आराम से आ जा सकती थी बट इतना पानी कभी भी नहीं लगा तो यहां पे सारी क्लीनिंग वगएरा डन हो गई है हम देख सकते हैं और धुलाई के बाद कितना फ्रिस लग रहा था मैं बता नहीं सकती और खुसी भी हो रही थी कितने दिन का पड़ा वैसे पानी जो है वो पान से छे दिन में निक अधा डिले हो गया है और क्योंकि बीच में तेवार वगएरा आ गये थे तो फिर तेवार का भी करना था तो इस वज़े से और सारी क्लीनिंग कंप्लीट हो गया और घर जब साब सुत्रा रहता है तो थोड़ा सा अच्छा भी लगता है लेकिन जब थोड़ा सा मजबूरी हो जाती है तो फिर वही दिक्कत होती है कि नहीं हो पा रहा है क्लीन कुछ पोधे खराब हो रहे थे तो उसको हम लोगों ने डिस्कार्ड कर दिया है और उसके बाद कुछ पौधे जो सरदी के होते हैं उनको लगाने हैं और मेरि गोल्ड का हम लोगों कुछ लगाए और कुछ पोधे कोो लाना है तो उसका जो है शेर करूँगी आप लोगों के साथ और क्योंकि कुछ गंबले वगार काफी तूट गये हैं और यहां पर जो क्लीनिंग है देखिए कितनी अच्छी से जो साइड वाली होती है वह हो गई है यहां पर और सावर वगारा मैंने ले लिया है और दुपार की लंच में ये करेला भरवा बना था और लंच वगारा हम लोगों का हो गया है क्योंकि नास्ता मैंने पहले ही कर लिया था क्योंकि इतनी क्लीनिंग वगारा करनी थी तो अगर वह सब करके मैं करती तो काफी लेट हो जाता इसलिए नास्ता वगारा हम लोग का हो गया था उसके बाद यह क्लीनिंग मैंने किया तो फ्रेंड्स अब में यह था मेरा इवनिंग का रूटीन आई होप लाई क्यों और अपनी राय जो है कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिएगा क्योंकि आपका एक कमेंट जो होता है वो थोड़ा सा काफी मोटिवेट करता है कि आप वीडियो अच्छा लगा और तब मैं इस वीडियो का जो है एंड करती हूँ और आप लोगों से फिर मैं अपने अगले वीडियो और अगले कुछ और्गनाजेशन और टिप्स के साथ हाजिर होती हूँ तब तक के लिए बाबाई एंड टेक केर